आम आदमी पार्टी की ओर से आज राज्यव्यापी आंदोलन किया गया, जिसमें बढ़ती हुई महँगाई, बढ़ते हुए बिजली के दाम का विरोध कर राज्य सरकार का निषेध में नारेबाजी की गई। इस दौरान आपके देवेंद्र वानखेड़े बोले कि सबसे महँगी बिजली महाराष्ट्र में है, लेकिन फिर भी बिजली दाम और बढ़ाए जा रहे हैं, जो निषेधार्थ है। उसी के लिए विरोध में आज ये राज्यव्यापी आंदोलन किया गया। इसके साथ ही तरबूज पर राज्य सरकार के विरोध में नारे लिखे हुए थे।
महाराष्ट्र में फ़िलहाल पूरे देश के अंदर सबसे महंगी बिजली है, सबसे ज़्यादा दर है, जबकि महाराष्ट्र को जितनी बिजली चाहिए उतना प्रोडक्शन महाराष्ट्र में होता है। हमारे विदर्भ में तो बहुत ज़्यादा सरप्लस बिजली का प्रोडक्शन होता है, उसके बावजूद सबसे ज़्यादा महंगी बिजली होने के बाद अभी-अभी बिजली कंपनियों ने सरकार को और नियामक आयोग को प्रस्ताव दिया है कि हमें दो साल में 37 परसेंट बिजली दे रेट बढ़ाने का अनुमति दीजिए। इसके ऊपर राज्य के अंदर सभी लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने ऑब्जेक्शन लिया, लेकिन जब सुनवाई हुई तो ऑनलाइन सुनवाई हुई, उसमें सभी लोग नहीं पहुंच पाए। और फिर भी बिजली कंपनियां या जो ऊर्जा मंत्री है, हमारे nagpur के बेटे हैं, अभी हमारे साथी आवा, उनकी आवाज़ यानी आवाज़ दे के उनको पुकार रहे थे। और कई दिनों से हम देख रहे बिजली मिनिस्टर जो है वो nagpur से ही हो रहे हैं। पहले भी nagpur से ही बिजली मिनिस्टर थे, उसके बाद दूसरी सरकार आई महाविकास आघाड़ी की, nagpur से ही बिजली मिनिस्टर थे। अभी तीसरी सरकार बन गई आठ नौ साल के अंदर, अभी भी nagpur के ही बिजली मिनिस्टर है जो राज्य के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, अभी फ़िलहाल अर्थमंत्री भी है। फिर से यदि बिजली के दाम बढ़ाते हैं तो हमारी जो जनता है महाराष्ट्र की, अभी corona के बाद सभी लोग आर्थिक तंगी में है और बार-बार बिजली के दर बढ़ा-, बढ़ाकर गरीब लोगों की लूट करना, किसानों की लूट करना, व्यापारियों की लूट करना, उद्योगपतियों को लूटना, ये बात हमारे महाराष्ट्र के लिए ठीक नहीं है। जबकि दो रुपये, ढाई रुपये, तीन रुपये के अंदर हमारी मांग है जो प्रोडक्शन कॉस्ट है वो भी कम होना चाहिए। कोयले में जो घोटाला हो रहा है, अदानी के माध्यम से जो घोटाला किया जा रहा है महाराष्ट्र के अंदर, वो घोटाला का भी इंक्वायरी होना चाहिए और बिजली के दाम बढ़ने नहीं चाहिए। जो चुनाव के पहले अभी शिंदे सरकार है, शिवसेना की सरकार है, उन्होंने अपने वचननामा में लिखा था कि हम लोग 300 यूनिट तक 30% बिजली का दाम कम करेंगे, जबकि इन्होंने corona काल में भी बिजली के दाम बढ़ाए थे और अभी 37%, 30% कम करने की बात तो दूर रही, लेकिन 37% फिर से बढ़ाने की जो इनकी, इनका प्रस्ताव है वो प्रस्ताव कहीं ना कहीं वापस होना चाहिए और जो वचन दिया है उसके अनुसार लोगों को बिजली मिलना चाहिए। पंजाब और दिल्ली में यदि सस्ती बिजली मिल सकती है, ये हमारे, अ, बिजली मिनिस्टर को बोल रहे हैं लोग कि बिजली के दाम कम करो करके।
INBCN NEWS के लिए राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।